तो चलिए दोस्तों अभी current affairs mcqs के बारे में हम discuss कर लेते हैं क्योंकि यह last section है दोस्तों speedy current affairs magazine का अब तक हमने one liners भी देख लिये हैं सारे पूरे year के one liners में आपको पढ़ा दिया है तो सारा उसका भी मैं separate video बना दूंगा one liners का जिसको स्रिफ one liner देखना है वो उस वीडियो को देख सकता है यह फिर complete magazine आपको पढ़ी नहीं है तो एक marathon वीडियो में बना दूंगा और साथ यसाथ mcqs का भी अलग video बना रहा हूं यह अभी जो mcqs है यह आपको marathon में मिलेंगे प्लस इसका अलग separate video भी रहेगा ताके जिसको स्रिफ mcqs पढ़ना है जिसको revise करना है वो easily हो सके वरना हर बार हमेशा marathon को open करेगा फिर last तक उसको scroll करेगा तो इसलिए मैंने सोचा कि तीन parts में इसको लेका हूं एक तो marathon और तीसरा mcqs रहेगा दोस्तों clear तो चलिए अभी जो current of mcqs में जिस तरह हमने one liner cover किया था उसी तरह cover करते आएंगे क्योंकि यह options आपके सामने नजर आ रहे हैं मैं options को दुबारा repeat नहीं करूंगा चुके time waste हो जाएगा direct में answer आपको यहां पर बताता है चलूंगा okay तो चलिए दोस्तों recently 37th edition of the corp act has organized between India and with which country in Indian ocean region the correct answer is d Indonesia के बीच में होया दोस्तों India और Indonesia के बीच में who has authored the recently discussed book title contested lands India China and boundary dispute the correct answer is Maruf Raza है दोस्तों Maruf Raza clear so recently which Indian person has elected as a representative of Asia in Interpol ये भी डी है प्रविन सिनहा जी को अपॉइंट किया था एश्या के इंडियन पर से नहीं लोग इंटर पोल में काम कर रहे है क्लियर नेक्स रिसेंट्ली शेक सबाल खलीद अलहमद अलसबा इनको कौन से प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है रिसेंट्ली कौन से कंट्री करेक्ट आंसर इस कोईट है दोस्तों कोईट ओके से एवरियर ओन विच डेट अफ नॉवंबर इस सेलेबरेटेड अलोवर इंडिया 26 नॉवंबर को हम कॉंस्टिशन डे बनाते हैं वरी इंपोर्टेंट ओके यह छोटे-छोटे कॉशन आपको लगता होगा इतना इजी है बट यहीं कॉशन में आप कन्फ्यूज हो जाते हैं और रॉंग रखके आ जाते हैं ठीके तो इसा मत कीजिएगा नेक्स्ट इन विच स्टेट इन टरिटरी निर्मदा सितारामन हाज लॉंच ए तेजस्विनी एंड हाउसला स्कीम और शिकर एंड शिकारा स्कीम कहां पे लॉंच केया गया है जमू कश्मीर दोस्तों करट्ट ऑप्शन इस डी जमू कश्मीर वेन इस दर नैशनल मिल्क दे सेलेबरेटेड नैशनल मिल्क डे कब मनाया जाता है 26 नॉवंबर को ही रिमेंबर ओके रिसेंट्ली दा फॉर्मर प्रेजिएंट फॉर्मर प्रेजिएंट विच कंट्री चून दूवान हाज पास्ट इवे अट इज ऑफ 90 कि तो करेक्ट आंसर सौथ आफ्रिका के प्रेज स्टेट्स अफ अमेरिका अगर एजन्सी की बात करें तो नासा है दोस्तों वहाज रिसेंट्ली अपॉर्मर प्रेजिएंट्र अफ इंडिया तो सुदान बा दे मिनिस्ट्री अफ एक्स्टरनल अफेर्ट्स बीस मुबारक जी को अपाइंट किया गया है विच कंट्री रि इस बार 99% चांसे से इस कोईशन को पूचा जाएगा अभी चो नया बेस एर है उसका करेक्ट आंसर है 2016 दोस्तों विच टाइम दा हैस्ट तमिल नाडु क्रिकेट टीम ओन सायद मुस्ताखली टाइटिल रिसेंटली कौन सा अभी रिसेंटली इन्होंने जीता है तो इस बिचली अनॉंस्ट बिल्ड फॉस्त बिट्कॉन सिटी बरी इंपॉर्ट इस ब्ल सल्वादर विच से पोली साथ प्रिसेंटली इस प्रिसेंटली इस अंद्रप्रदेश वाइश वाइस अंडिक नुट्ट अवंबर पच्षीश को चलिबरेट किया गया है कि तगर्क अंसर इस और इंड वालेंस अगने स्टमें नौ पतल पानी रेल्वे स्टेशन अब इस सिटी हाज बिन रेनेम्ड आइपल आइकॉन तंतिया मामा रेल्वे स्टेशन वेरी इंपॉर्टेंट यह कहां पर आता है इंदोर में MP में हमने पड़ा था राइट तो पतल पानी को अंतिया मामा कर दिया भी रिसेंट रिसेंटल रेल्वे स्टेशन इस बार इसके शोहन राइजी को नेक्स्ट अगया तो गया थिए रेसेंटली बिनेन त्रीलेंटर्ये पेड़्द गॉषगार्ड औविच कंत्री दोस्ति किसके बीच में हुई थी माल्दिव सव्ड्स्र आपको जो वन लाइनर्स हमने पड़े थे अगर उसको आपने अच्छे से देख लिया ना तो यह जो सकते हैं किस तरह से एक्जाम में पूछ सकते हैं उसके रिगार्डिंग आपको यह बहुत ही मदद मिलेगी चलिए वे सिटी विकम दा क्लीने सीटी फ़र फिफ ताइम इन रो इन रिसेंटे रिलीज्ट सेंट्रल गवर्मेंट क्लीने सर्वे तकरेक्ट आंसर इस बी इंदोर रहे दोस्तों इंदोर विदा 2021 इंटर्नाशल अमी अवार्ट पर बेस्ट आक्टर करेक्ट आंसर इस ऑप्शन ए डेविट टन्मेंट डेविट टन्नेंट विच बैंक असलांच ऑनलाइन प्लाट्फॉर्म नेम ट्रेड अमर्च तो ऑफर डिजिटल बांकिंग अन वैल् इस इंकुबेटर अस बेन लॉंच्ट गुरुग्राम दूस्त और पहला ग्रेन एट्यम गुरुग्राम में आया था याद रख लीजिए विच बैंक असाइंड एंवो बिदा पॉंडिचरी कोपरेट टो मिल्क प्रोडूशर उनियन लिमिटेट फर फिनांसिंग गौरव हमने पड़ा है इसके बारे में भारत गौरव गुरुनानक जयंति कब इसलेबरेट करते हैं घृष कोण से बर्त अंवर्सिरी में इसलेबरेत किया गया है इस बार आप्शन ऐ नाइंटीं नॉवंबर और इस बार गुरुनानक जयंति इसलेबरेट किया गया है क्लियर नेक्स्ट फूमांग द फॉलिंग थे वावर्ड इन अबू यूनिसको पीस मीडिया आवर्स 2021 इन कॉला लंपुर मलेशिया अप्शन दी बोथ A & B यानि दूर्दशित और आल इंडिया डियो दोनों को मिला है दोस्तों इंगिस्टेट फांदेशन फ्रा इसलिभाइब लिस्टाइब दी बिजनस ब्राइबर इसकेंट फर थी या है इन विच इंडियास फिस्ट ग्रास कंजर्वेशन सेंटर अपन रिसेंटली इसका ऑप्शन है करेक्ट आंसर बता पाएंगे आप इसके बार में हमने पढ़ाया था उत्तरा खंड है दोस्तों उत्तरा खंड क्लियर ऑप्शन ये चो वाट इस फॉर्कास्ट ऑफ इंडिया चाहस का इस बाछ पार इसके बाएंग डी कर एंड को जीसिति अधर कव पर इसके प्रोइशन अप्शन अप्शन बीम अनोहर पारिकर जी रिसेंटली पॉचंपल्विलेच्ट विलेच्ट बाइच विच्ट उसे थे इसम चुटिछ आई अचण टूरिजम विलेज इन द वर्ड ओके यह कौन से स्टेट में आता है इसके बारे में भी मैंने आपको पड़ाया था तो करेक्ट आंसर इस तेलंगाना है दोस्तों कहा है तेलंगाना रिसेंटली दा फेमस मन्नु भंडारी अस पास्ट वे अड़ एड़ एज अफ नाइटीव पूचा जा रहा है तो मनु मंडारे कौन है वह पूचा जा रहा है तो करेक्ट आंसर इस शी वाज राइटर रिसेंटली द गोवर्मेंट आफ करनाटका है चेंज द नेम आफ मंबई करनाटका रिजन तो वाट के कित्तूर करनाटका है दोस्तों याद रख लिए ज़िए वहाज नाशनल प्रस डे इस लेबरेटेड एवरी एर शेल प्रस डेकब सेलेबरेट किया जाता है वहाज जावर्मेंबर को नाशनल प्रस डेवनाते हैं अकर्डिंट तो अलस्त रिच्छिंट रिच्छ्त कंट्री द वोल or टेकिंग अरिका याभी हमें पर जादा चैना का अंसर है दोस्तों, option C, China, after whom the Bhopal Habib Ganj railway station has been renamed recently, the correct answer is Rani Kamalapati, option A, Rani Kamalapati, who has been recently appointed, the BCCI has the next head of the National Cricket Academy, कौन रहेंगे National Cricket Academy, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, VVS, Lakshmanji रहेंगे, option B है दोस्तों, which team has won its first T20 Old Cup 2021, by defeating New Zealand by 8 wickets, correct answer is Australia, right, option D, Australia is the correct answer, according to the survey of American Data Intelligence Form, the morning consult, who among the various leaders of the world has got the first place in the survey, okay, तो जो सर्वे हुआ था, American Data Intelligence Form के जरिये से, पहले जो प्लेस हैं, वो हमारे प्राइमेरिशन नायंदर मोदी जी हैं, दोस्तों, who has become the first player in India, sorry, in the world, to take the fastest 100 wickets in T20 International, इसके बारे मैंने पढ़ाया था, राशित खान, आफगनिस्तान के प्लेयर है, दोस्तों, on whose birthday is old diabetes day celebrated every year, old diabetes day जो है, किसके birthday पर celebrate किया जाता है, the correct answer is option B, Frederick Banting, very very important, स्टार मरकली जी गाइस question को, correct answer is Frederick Banting, on which day children's day celebrated all over the India, 14 November, recently who has been appointed as a new secretary general of Rajya Sabha, okay, Rajya Sabha के नए secretary general किसको appoint किये गये हैं दोस्तों, PC Modi ji को appoint किये गये हैं, according to the recent report by the Goldman Sachs, what is the estimated GDP growth rate of Indian economy in the financial year, क्या इसकी GDP growth rate है दोस्तों, the correct answer is 9.1, अगर moody की बात करें, तो 9.3 है, confuse मत होना, which country has become the part of new nuclear powered submarine defense alliance with the United Kingdom and the United States, the correct answer is Australia, Australia के साथ मिलके इन्हों ने बनाया है, Abdullah Hamdok has been reappointed as a prime minister of which country, इसके बारे मैंने आपको पढ़ाया था, Abdullah Hamdok, the correct answer is Sudan, ये recently बने है, who has become the new director general of Narcotics Control Bureau, Narcotics Control Bureau के नए डारेक्टर जनरल कौन बने है, option C, सत्यनारण प्रदान है दोस्तों, which chess player has been recently become the 72nd grand master of India, okay, इनका नामे, मित्रबा, गुहा, option D, recently the former president of which country, FWD Clark has passed away at the age of 85, the correct answer is South Africa के दोस्तों, on which date old pneumonia day celebrated every year, 12 November को मनाया जाता है, what is the rank of India and recently released global drug policy index, the India rank बता पाएंगे, ये भी हमने पड़ा था, 18th rank है दोस्तों, recently the government of which state has announced to create India's first cyber तहसिल, ये बारे में आपको बताया था, Madhya Pradesh इसका अंसर है, the correct answer is option D, Madhya Pradesh, recently the famous actors of which film, Kozigodh Sharda has passed away at the age of 84, okay, Kozigodh Sharda ji passed होगे थी, the age of 84, कौन था ये, कनड़ा एक्टर से दोस्तों, which of the following countries has approved, Pfizer vaccine for the children between the age of 5 and 11, the correct answer is America, okay, America ने अप्रूफ किया है, recently Tamil Nadu government has changed the state's foundation day, from 1st November to कौन सा, कौन से देट ये लोग पूच रहे हैं दोस्तों, 18 July को इन्होंने चेंज किया है, okay, which word has recently become the Oxford English dictionary word of the year for the 2021, the correct answer is wax, याद रख लिजे, wax, option D is the right answer, wax, okay, option D, wax, okay, next, which city, India's first manned ocean mission, Samudrayan has been launched recently, Samudrayan कहाँ पे लांच किया गया था दोस्तों, चन्नाई में लांच किया गया था, option C, चन्नाई, recently, आफगान प्लेर, अश्गर आफगान, has retired from international sports, ये कौन से स्पोर्ट से बिलॉंग करते थे, आफगान प्लेर, अश्गर आफगान, किरिकेट से बिलॉंग करते थे दोस्तों, clear, समिन में है, so according to the report of NCRB, how many children are committing suicide every day in the country, NCRB की जो रिपोर्ट है, the correct answer is 31 children, clear, recently, which state has stopped the energy efficiency index 2022, energy efficiency index 2020, sorry, not 22, the correct answer is Karnataka, clear, तो recently, which female player has been selected for the ICC player of the month, for October महने की बात करे, तो correct answer कौन सा है दोस्ते, ये मैंने पढ़ाया था आपको, याद आ रहा है कुछ, the correct answer is Laura Delaney, okay, next, recently, which male player has been selected, main player की बात करे, तो कौन है, जो के ICC player of the month, घोशित किया गया था, the correct answer is Asif Ali, clear, ये भी से परिशा निशरूर, recently, who has been appointed as a new chief of the Indian Navy, okay, Indian Navy के नए चीफ को नबनाया गहे, options देख लीजा आप यहाँ पर, the correct answer is, Hari Kumar जी को बनाया गहे, Hari Kumar जी, okay, so which state has got the top position in the Logistic Performance Index 2021, which is released by Ministry of Commerce in recently, okay, so Ministry of Commerce recently, Logistics Performance Index निकाले थे, तो इसका top position country, state कोन सा है दोस्तों, the correct answer is Gujarat, Gujarat is the top, which bank has appointed singer, musician, actor, Zubin Garg, from Assam, has it new ambassador for the state, okay, कोन सी bank ने इसको अपाइंट किया गया था, the correct answer is Bandhan Bank, next, the fourth Scorpion submarine has been handed over to the Indian Navy under project 5, so what is its name, the correct answer is Vela, ओके ये भी हमने पढ़ा था वन लाइनर में, recently who has been appointed as a new ambassador of India to UAE, UAE के नए ambassador किसे बनाया गया है दोस्तों, Sanjay Sudhir साब को बनाया गया, Sanjay Sudhir को, recently the famous actor of which film, Puneet Rajkumar has passed away at the age of 46, इनको कोन नहीं जानता, यहाँ पे करनाटक में तो बहुत ही फेमस actor है, the correct answer is Kannada actor है दोस्तों, recently who has become the first Chinese woman astronaut to walk in space, very very important, to walk in space, the correct answer is Wang Yaping है दोस्तों, Wang Yaping, on which date National Cancer Awareness Day is celebrated, National Cancer Awareness Day is celebrated on 7th November, याद रहे लिजे, so who has recently won the Booker Prize of the Year, Booker Prize of the Year 2021 की बात करे, तो किसने जीता है इस बार, the correct answer is, दमुन गलगोट, इसके बारे भी हमने पढ़ा था, recently who has been appointed as a new chief of the Central Industrial Security Force, कोन बने थे दोस्तों, Central Industrial Security Force के नए चीफ, गोविन्द सिंग नागर जीव बने थे, on which, on which birth anniversary National Education Day celebrated, on 11th November, all over India की बात करे, यह है अबुलकलाम आजाद, हमारे Education Minister भी रह चुके हैं, don't confuse with the Abdul Kalam, उके, इनका नाम है अबुलकलाम आजाद, the government of which state has recently started, स्रामिक मीतरा योजनफ और दे वंकर्स, engaged in the construction, the correct answer is Delhi ने स्टार्ट किया है, clear, तो चली, recently, Sankalb Gupta has become the which Grand Master of India, कौन से नंबर के Grand Master बने हैं, यह पूच रहे हैं, आपको the correct answer is 71st, recently, who has become the new CMD of PTI India, PTI India के नए Chief Managing Director, कौन बने हैं दोस्तों, यह आपको पूच रहे हैं, the correct answer is Rajiv Kumar Mishraji, who has been appointed by the BCCI, as the new head coach of Indian cricket team, Rahul Dravitz, यह new head coach है, Rahul Dravitz, next, according to the recent release, हुरून Indian Report for the year, who has become the biggest donor, the correct answer is Azim Premji, okay, recently, the government of which state, has launched Uttam Beach Portal, to provide better quality seats to the farmer, the correct answer is Haryana, दोस्तों, Haryana ने लांच किया है, recently, who has become the new CEO of Barclays Bank, इसके बारे में भी हमने पड़ा था, the correct answer is CS Venkatra, Venkata Krishnan, recently, famous personality, Yusuf Usain has passed away at the age of 73, who was he, कौन थे यह, the correct answer is actor, Yusuf Usain, जो के दिल्प कुमार, वो भीन का नाम भी Yusuf था, डोंट कन्फिस, ये भी जो है आक्टर है दोस्तों, 93, next, चलिए, वो दिल्प कुमार जो है, वेज़िटरिंडे, 1st November पर दोस्तों, who has recently become the new chairman of national company law tribunal, the correct answer is Ashok Bhushan, जी को मनाया गया, the bank of Baroda, Financial Solutions Limited, has partnered with which of the following bank, to launch B.O.B. credit cards, किसने किया है, the correct answer is B. NCPI का साथ इनोंने collaboration किया है, partnership किया है, in which country the FIFA World Cup 2022 will going to be held, the correct answer is Khattar, दोस्तों, which of the following Indian cricket player has appointed by the plateau footwear, brand as it, brand ambassador, किसको appoint किया है, Rahul Ravid जी को appoint किया है, तो चले, next, देखते है, और रिडिवर्फी डे कब शलेबरेट किया जाता है, तो जच वरी वरी इपर्टेंट, आट नॉंबर को शलेबरेट किया जाता है, और रिडिवर्फी डेगर्फी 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 डेखे, recently the record of lightning, how many lamps, simultaneously in Ayodhya, has been recorded, in the Guinness book of World, the correct answer is B, के 941 551 इतने लैंब जो है रिकॉर्ट बना दिया गिनिस ओल रिकॉर्ट में नेक्स्ट वेर हैस दा इंडियास फर्स्ट वाइलाफ डिन लाबरेट्री वास टार्टेड कहां पर स्टार्ट किया गया पहली डिन लाबरेट्री इसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया था वेरिस इंडियास फस्ट टेस्ट्यूब बनी बफेलो बन रिसेंटली इसके बारे मैंने बताया था गुजरात इस अक्रेक्ट अंसर गुजरात तो विच कंट्री आज रिसेंटली डिक्लेड क्लाइमेट चेंज असे नाशनल सेकुरिटी इशू गरेक्ट आंसर इस नुके की बीचे गां रेसेंटल इस रेसेंटली यह प्षू टार्गेल से असाथी आरेबिया विच कंट्री अपॉजरा प्लिटीकल प्रिजिटिकल नेयुसरे अलीक्सी नावली असबीन अवार्णेट दल्फू प्रईजगरोव प्रीडप फ्रूंसे बिलौंग करतें what is the theme old polio day celebrated on October 24 क्या theme है दोस्तु old polio day की theme पूच रहा है यह के दा करेक्ट आंसर इस option D delivering on a promise के तो चले नेक्स देखते हैं so what is the rank of India football team in the latest FIFA ranking very very important the correct answer is 106 पहले 104 थे हम उसके बाद 106 हो चुक है recently at which place the Indian Navy has organized an offshore sailing boat race to celebrate Amrit Mahasubh of Independence कहा पर celebrate किया जा रहा है correct answer is kochi to goa what is the name of mobile app launch by the election commission of India for digital mapping of all polling station the correct answer is Garuda Garuda app recently on which date international snow leopard day was celebrated कब celebrate किया जाता है 23rd October को celebrate किया जाता है रिसेंटली भारती एक्सिया life insurance has entered into the bank assurance partnership with which small finance bank correct answer is utkar small finance bank which country has recently elected its first president preparing for the Republic removing Queen Elizabeth for the post of head of state the correct answer is कौन है बता पाहेंगे आप Barbados very very important on which state did India complete 100 crore doses of covid vaccine in nine months कौन से date पे हमने complete किया है option B 21st October को अभी फिलवक्त प्रेजन की बात करें तो हमने 150 crore को complete कर लिया है दोस्तों क्योंकि आपने सुना होगा call or tune 150 crore vaccination has been done what is the rank of India according to the global food security index की बात करें क्या rank है 71st rank है इसका who has been appointed as a ambassador of the Russian film festival to India किसको पॉइंट किया गया था सर्फराज आलम जी को पॉइंट किया गया था विच कंट्री आस रिसेंटी डिक्रेर 60-day state of emergency due to increase in violet violent drunk crimes साथ दिन की emergency लगाय थी कौन सी कंट्री थिये Ecuador थी दोस्तों कौन सी थी Ecuador next in which state did PM Modi recently inaugurate खुशी नगर इंटरनाशनल एरपोर्ट तक रेक्ट आंसर इस यूप के यूप में इनाउग्रेट या गया है चले next in which district home minister Amit Shah has launched Modi one under sewa ही संगेठन program कौन से district में लांच किया गया है यह आपको कौशंबिक में लांच किया गया है दोस्तों इंडिया फर्स लाइफ इंसुरेंस विच कंट्री यूबर कप बैडिफिटिंग चांपान करेक्ट आंसर इस चाइना है दोस्तों के चैना ने जीता है रिसेंटी लूशी मुशिन जो स्टार्ट किया था नासा ने वह किसको स्टेडी करने के लिए स्टार्ट किया गया था स्टार्ट करेक्ट आंसर इस ट्रोजन अस्टरोइट स्टेडी करने के लिए विच स्टेट आज लॉंच मेरा घर मेरा नाम स्कीम पंजाब करेक्ट आंसर इस ऑप्शने पंजाब वहास वन दा इनाग्रल अर्थ शॉट्ट प्राइज ऑफ दिया गया है इस बार का अर्थ विद्यूत मोहन जी को दिया गया है विच कंट्री आज रिसेंट्ली लॉंच्ट अफस्ट सोलार एक्स्ट्रोरेशन साटलाइट जी ही अन लॉंग मार्च टूडी रॉकेट किसने जी को किसने लॉंच किया था दोस्तों ले करेक्ट आंसर इस चाइना ने लॉंच किया था कितना फाइन लगाया है इस बीया के पर एक करोड का रिसेंट्ली रॉंच को किसने लॉंच की बात करें अप्शन भी राहूल ड्राविट जी को विच कंपनी आज रिसेंट्ली लॉंच अन आटमेटिक फ्यूलिंग टेक्नोलोजी कॉल्ड यूफिल वेरी वेरी इस प्शिन बीपील इस फिस सी इन इंडिया टीलोज वीरोपस इन पॉब्लिक ट्राश में जान कर्णकर के वार नासी ओंड। पहर फाइनेंस लिमिटेट को माहरतना स्टेटस दिया गया है दोस्तु क्लियर तो चलिये नेक्स्ट विच कंट्री आर्म एमी हंटर अस विकम अंगेस्ट बैक्समेंट तो स्कोर ओडियाई सेंचरी इन उमेंस और उमेंस क्रिकेट की बात करें किसने चीता है क्या है दो क्रेक्ट आंसर इस ऑप्शन ए ऐर्लाइं इंडियन रेल्वे अस रिसेंट इस्टार्ट टू लॉंग इस्टेंस ट्रेंस पर सौथ सेंट्रल रेल्वे विट इस नीम आप दोस्तू ट्रेंस वरी वरी इंपॉच्छें तो डेफिनेटल एक्जाम पूच्छ सकते है क्लेक्ट आंसर इस ट्रिशूल आंड गरुड़ा विट विच तीम ओल्ड अर्थराइटिस डे टूटाउजन टॉन्टीमन वास सेलेब्रेटेट कब सेलेब्रेट किया जाता है सॉरी इनों तो डेट दे दिया तीम पूच रहा है कि तीम इस डोंट डिले कनेक्ट टुडे टाइम तो वर्क ऑप्शन डीजए करेक्ट आंसर वास बिन अपॉंटेट अज फर्स्ट प्रेजेंट अफ इन्डिश इंडियन स्पेस असोशेशन को ने पहले प्रेसिएंट इसके जैंद पातिल जी को बनाया गया गया डॉक्टर अब्दुल खादिर खान हूं पास्ट वह रिसेंट्ली वस नीज्य सांटिस्ट ऑफ इस कंट्री कॉंसे कंट्री के दोस्तों पाकिस्तान के हैं क्लियर नेक्स्ट वीच बैंक हास लॉंच एस्क यसध्या दर कस्टमर आउट्रीच प्रोग्राम सिक्ष सिक्सेश क्याँ निकाला है दोस्तों पंजाब नेस्टील निकाला है इन विश्टेट बतुकम्मा फेस्टिवल वस सेलेबरेटेड़ दा करेक्ट आंसर इस तेलंगाना बतुकम्मा फेस्टिवल तेलंगाना में सेलेबरेट किया जाता है विच और्गनेशन हस रॉंच्ट फिंटेक हैक अटान आइस्प्रिंट 21 रिसेंट्ली कौन से ने लॉंच्ट किया था? फेसेंटल विच स्पेल कोविद 19 वेक्शिन किवस् क्षिंट बोलते का फेसी थे वार्ट लिदा मैं टॉक सेंट सेंट में में से था दौर्ट मेंज को दिया गया सॉन बी पी आर स्रिजेश जी को दिया गया दो रिसेंट्ली हो मैनी पीम मित्रा मेगा टेक्स्टाइल पार्क अप्रूट बाइड गॉर्मेंट तो सेट अप इन फाइव इर्सेट्ट आंसर इस कितने सेवन के रिसेंट्ली विच इंडियन स्टेट इस गॉट एग इस बार वन पॉइंट फोर वन लाक करोड बजेट के टाइम पर मैंने आपको बताया था राइट तो रिसेंट्ली विच कंट्री आज मेड नाशनल लॉओ और प्रोडेक्शन और एक्स्पोरेशन अब बॉर्डर एरियास अफ दी कंट्री फॉर्द फर्स्ट टाइम तकरेक्ट आंसर इस चैना ने दुस्तु चैना ने बनाया है विच काट्टून क्यारेक्टर हाज बिन इंक्लूड़ूद अफिशल मास्केट अफ नमीमे गंगे प्रोग्रेम करेक्ट आंसर इस चाचा चाहुदरी जी इन विच सिती इंडियास फर्स्ट स्पोर्ट अर्बिट्रेशन सेंटर हाज बिन अन वील्ड कौन से सेंटर में इसको अन वील्ड किया गया है इसके थीम के बारे में आपको पूच रहे हैं और पीपल फर्स्ट इस new defense minister of Canada को किसे बनाया गया था अनिता आनंद जी को बनाया गया था रिसेंटी लखनाव एन अमदाबाद two new teams of IPL have been formed अभी तक total कितने teams हो गए है इन दोनों को मिला कर गरेक्ट आंसर इस दस IPL team हो गए मिस्ते रिसेंटल फुटने वहाँ पीट रॉय्ट अनिता प्रॉप स्ट्रीश घृट्री जणेरिक मेडिकल स्टोर स्कीम प्रोवाइड मेडिसेंस अट चीपर रेट्स किसने के आए है रिगरेक्ट आंसर पीके गर्ग जी को बनाया गया है रिसेंटली द गवर्मेंट फिशेट है स्कीम ने मुख्यमंद्री राश राशन आपके द्वार फॉर्द ट्रैबल पीपल मध्यप्रदेश निकाला है दोस्तों रेसेंटली वाट इस रांक आप इंडिया मंग 139 कंट्रीज इन द लौ इसको दो बार हमने पड़ा था इसको राइट अन विच डेट ऑफ दी ऑक्टोबर एवरी यर वोल्ड आयोडीन दिफिशेंसी डे इस सेलेबरेटिग करेक्ट आंसर इस 21 को मनाया जाता है रिसेंटली हूस बिकम दा न्यू चेर्मन फंड बॉडडी एम फाई किसने बनाया इनर डीच की बात करें देन दा करेक्ट आंसर इस डी अमित रस्तोगी रिसेंटली हूस बिकम देट अप्शन दी दिविया देश्मुक तो विच कंट्री फूट्बल टीम हस ओन ताइटल ओफ यस ये फ्फ चैंपियन करेक्ट आंसर इस इंडिया नेपाल को राया था हमने इस इस बिकम दन्यू सी यॉ आफ यू फसल भीमा योजना किसको बनाया था दुस्तों नए सी यो को रिटेश चौहान जी को बनाया है विच क्रिकेट टीम हाज रिसेंटल वोन दाइटल आइपल टूजन टूजन टीवन चन्नाय सूपर किंग्स ने जीता है किसको हराया था कोलकता राइट रिडर्स को हराया था व्ट इस रैंक आप इंडिया का रंगर इंडेक्स हमार कि प्र सेप्टमबर की बात कर रहा है सप्टमबर की बात करें देन अहमने पड़ाता था कोmates सिखन बतायीये लिसेंटल इस मेल प्लेटीप organized रेंटल अऱ बनुल की बात करें दिन वहीरा रिद अग्ट्यस कई Learn clear recently alexander skallenberg has become the new chancellor of which country the correct answer is austria recently who has become the new ceo of energy efficiency services limited konbanay naceo the correct answer is arun kumar mishra recently the government of which state has banned government employees from participating in politics and election course uh consistent government employees to ban kar diya gaya recently haryana ke dhustu recently which country has launched the world the first self-driving driving train Germany in Wisconsin yeah so recently who has been given the 22nd Lal Bahadur Shastri National Award very very important this could be again Lal Bahadur Shastri National Award Randeep Gholeriya who has become the new advisor to the Prime Minister Anindra Modi Amit Khareji recently who has become the Aryabatta Award who has been given the Aryabatta Award for the year 2021 kis ko diya gaya Shatish Reddy ji ko diya gaya hai recently David Card Joshua Day Angerist and Yudo W M Benz has received Nobel Peace Prize for which field correct answer economics me dono ko diya gaya hai on which day International Girl Child Day celebrated konse din manaya jata International Girl Child Day option C 11th October ko when is the old mental health day celebrated celebrated the correct answer is option C 10th October 10th October ko world melt mental health day 11th October ko International Girl Child Day clear recently who has become the first director general of directorate of ordinance ER Sheik hai very very important hai doshtum okay ER Sheik recently Maria Risa and Dimitri Muratov has received Nobel Peace Prize in the which field peace okay recently who has been appointed as a new head by the International Finance Corporation kone bane marina david ji ko baneya gaya hai recently who has become the highest wicket taker Indian baller in the IPL ki baat kare kis nai highest wicket taker liya hai is bar IPL me Harshal Patel ji recently who has received the Nobel Prize for literature literature ki baat kare the correct answer is Abdul Razak gurna ji hai option D recently who has become the first Indian female wrestler to reach finals finals of the world championship kone hai yeh the correct answer is Anshu Malik what is the position of Indian passport recently joh Henley passport index aya tha toh India ka joh rank hai woh kone sa ha 90th rank hai jostu recently Benjamin Liszt and David McMillan have received the Nobel Prize for the year kone sa field domain ko diya gaya the correct answer is chemistry meh diya gaya hai recently who has received the award for the best female player fih hockey stars award the correct answer is gurujit kaur ji ko diya gaya hai recently who has become the first state in India to do organize cultivation in cinema dal chini ki baat kare kone sa hai himachal pradesh hai dostu who has recently become the brand ambassador of coin dcx coin dcx ke brand ambassador amitabh bachan ji ko manaya gaya hai okay next recently who has become the first Indian woman cricketer to score the test century on the australian sawil shifali varma ji hai okay shifali varma ji hai ah sorry smithi mandana ji hai dhustu sorry my bad wrong hai smithi mandana is the correct answer recently siu koro manabe klaus hazelman and georgio tarisi has received the noble prize kone sa field mein ko noble prize diya gaya hai physics me diya gaya recently which football team has won the title of durand cup very very important durand cup ka title kise diya gaya hai is bar fc goa na jita hai when is the old teachers day celebrated fifth October yad rakhi jay recently which two scientists have given the noble prize in the field of medicine medicine ke field mein the correct answer is david julius and adam patapothian ko diya gaya recently the government of which state has banned the package mineral water gonsi government the correct answer is option c sikkim na ban kiya hai clear so recently the old largest khadi made national flag has been hoisted in leh us ka length or breath aapko pooch rahe hai dostu length or breath ki baat karay 225 into 150 feet recently uh najla budan romdhane has become the first woman prime minister of which country very very important question first woman prime minister icily the correct answer is tunasia next question is who has recently become the first indian player to score 10 000 runs in t20 cricket me the correct answer is virat kohli which state sojat mehendi has been given a gi attack recently the correct answer is rajasthan hai dostu rajasthan who has become the first woman speaker at gujarat legislative assembly in cancer in neema bin acharya ji ko banaya gaya hai so who has become the first formula one driver to win the hundredth grand prix very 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 important question hai dostu hundredth grand prix is bar ka lewis hamilton jine jita hai who has been awarded the best legislator award for the year 2020-21 by the karnata ka legislator assembly recently kisko diya hai dostu the correct answer is option ye bs yadurappa ji ko diya hai in which country was the old archery championship was held old archery championship is bar america mein hua tha ye maine aapko padhaaya bhi tha right which country has given the name of cyclone storm gulab very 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 important kisne rakhaya naam gulab bata paayenge the correct answer is pakistan ne rakhaya dostu uman nahi pakistan okay which state government had recently launched the healthcare aapke dwar scheme healthcare aapke dwar scheme the correct answer is option d tamil nadu okay so recently which country has become the first country in the europe to elect women uh majority parliament he i think healthcare aapke dwar scheme johai maharastha hai dhustu hai tamil ladu nahi okay so recently which country has become the first country in the europe to elect women majority parliament so women majority parliament uh kon the the correct answer is option b iceland okay so recently in which state the world highest electric vehicle charging station has been established kaha pere established kiya gaya tha highest uh charging station himachal pradesh mein established kiya gaya tha okay so chale next dekhte hain so which is the world's most valuable company in the list of hurun global 500 the correct answer is option a kya hai correct option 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 a apple on which day was the birth anniversary of pandit deen dayal upadhyay celebrated across the country and toh daya divas banaya jata hai dhustu which session of the united nation general assembly was addressed by pm narendra moody on 25th september correct answer is 76 kounsa tha hai 76th edition tha dhustu so recently which state naga cucumber was got a gi attack correct answer is nagaland okay which state has stopped among the major cities of india in third state food security index which is released by fsci the correct answer is gujarat who is author of the recently discussed book 400 days 400 days ke author kohon hai dhustu the correct answer is chetan bagat ji okay okay recently india signed an agreement with which spanish company to buy 56 transport of c 295 megawatt model kohon se uh isse nana sign kiya tha okay the correct answer is option b airbus defense okay next which hydroelectric project of india has been awarded with the iha blue planet prize kis ko diya gaya hai dhustu blue planet prize who inaugurate the first five day himalaya film festival in leh kisne inaugurate kaya festival ko anurak thakur jini recently the government of india has set up a asset management company by which name kounse naam se asset management company rakhha gaya the correct answer is idr cl okay which day was celebrated on 24th september with the theme sea ferrets at the core of shipping future the correct answer is world maritime day celebrate kya jata hai where was vijaya sanskrit mahatsub was organized organized kaha pere organized kiya gaya hai dhustu correct answer is kolkata me organized kiya gaya hai okay to chale next day so recently the united nation has released the emergency fund of how much money for medicine and medical supplies in afghanistan kitnay funding ki thi hini honne 45 million dollar ki thi indian army celebrates which day every year has a high far day very very important dhustu isko star mark ka lije ga very very important hai hai kya ho gaya bhai kunse day pezko celebrate kiya jata hai the correct answer is 23rd september so which indian beach has recently been awarded blue flag certification do beaches ko dhya gaya hai ek aapko joha kovalam hai dousra eden hai dhustu correct option ho gaya iska option c okay who has been received the bill and melinda gates foundation change maker awards kis ko dhya gaya is bar change maker award yes we saraswati ji ko dhya okay next where will the winter olympic and paralympic and paralympic games held kaha pere is burger rakhha gaya vennu beijing dhustu those are bavishman beijing me honne which indian cricketer has recently been named as a mentor of men's team for the icc t20 world cup mentor agar aap dekhen to hamaare mahindra singh dhoni ji hai old rose day konse date pe celebrate kiya jata hai dhustu the correct answer is 22 september who has been appointed as a new chief of indian air force kone new chief of indian air force vr choudhuri ji hai who has become the first cricketer in the old to score 20,000 international runs ki baat karein ki the correct answer is mithali raj clear mithali raj which tv series has won outstanding drama series award in 73rd prime day sorry prime time emmy awards konse series ko mila hai the crown hai dhustu the crown indian air force has signed 27 million 27 million euro contract to buy 24 second hand miras 2000 fighter aircraft from which country konse country humne kharidne ki baat ki hai the correct answer is france recently the third edition of exercise samudra shakti between india and which country has been signed yeh joh exercise hui thi konse do countries ke biech mein hui thi the correct answer is option d indonesia ke biech mein hui thi dhustu clear chali next dhekhti hai which country recently host a sixth edition of the joint anti-terrorism exercise peaceful mission 2021 of the sseo country kisne host kiya tha this bar russia ne host kiya tha which country cambrae viaja wal ko na had had fierce eruption yeh kahaa pe yae camerae viaja kahaa pe hai hai haapko puchar ja ra hain yeh spain mein hai dhustu aapko where was the 15th edition of the indo-neepal joint metric says surya kiran held surya kiran is bar kahaa pe hua tha pitorgar utarakhand me hua tha what is rank of india in the recently released global innovation index my india karain 46th hai recently which stet चिंदवाडा उनिवस्टी हाज बें रेंड आज शंकर शा उनिवस्टी तरेक्ट आशर इस मध्यप्रदेश विच चीफ मिनिस्टर पंजाब आज बिकम चारणजी सिंग चर्णी रिसेंट्ली कौन से चीफ मिनिस्टर बने है यह 16th चीफ मिनिस्टर है दूस्तू रीसेंट् फ्लॉरेंस नाइटिंगल अवार्ड बादी प्रेजिदेंट रामनात कोविंजी किसको दिया गया इस बार का अवार्ड ब्रिगेडियर एस्वी सरस्वती जी को दिया गया है तो चलिए यहां पर मैं थोड़ा करेक्शन करना चाहूंगा इधर जो चेंज मेकर अवार्ड है वो ऑप्शन सी है दोस्तों फैरुस फाइजा बीतर जी को दिया गया सरस्वती नहीं है सौरी माई मिस्टर तो चलिए नेक्स रिसेंट्ली विच स्टेट हाइटी चिल्ली ए पर्वाइटी आयोग पार्टनर्ड तो प्रवाइड फ्री एडूकेशन स्टुटेंट फ्रम ट्लास 6 तो फूल फोर वन सिक्ष्ट फूल ऐस्परेशन डिस्ट्रिक श्रेक्ट आसर इस बाइजूस से पार्टनर्शिप किये उज्वाला 2.0 यह जोना थे लांच बाइंग सप्टमबर इन जबलपूर मध्यप्रदेश की बात करें किसने लॉंच किया है अमिच शाह ने लॉंच किया है रिसेंट्ली विच और्गनाज़ेशन है स्टार्टेट इस स्पिन स्कीम तो मेंग पोर्टर्स सेल्फ रिलाइट तो चले नेक्स देखते हैं विच कंट्री हा यह रश्या से थे थे तो तो डुटिफर्श मीटिग अप्टी फेट्स अधिज अविच शांगय कोपरेशन कांसिल जासी अडर दी चेर्मेंशिप किया था इस बर तजाकिस्तान की चेर्मेंशिप मेंवा था श्राइट नीज चले विच श्विच श्विच अच्विच श तुमी आजे सोशल जेस्टिस तकरेक्ट टांसर इस तमिल नाडू दूस्तों तमिल नाडू रिसेंट्ली वाज बिन सेलेक्टेटेट अज विनर आफ आई सी सी उमेंस प्लेयर आफ दी मन्थ फर्दी आगस्ट की बात करें तो हम पीछे जा रहे हैं अभी तकरेक्ट टांसर इस इमियर रिचर्ट शन इन विच ग्रांड स्लाम टॉर्मेट नौवाक हाज वोन दमेंस सिंगल टाइटिल रिसेंट्ली मेंस सिंगल टाइटिल किसने जिता है नौवाक ने और कौन सा है दोस दोस्तों रिसेंट्ली वहास बीन अवार्ड़े आज रामा कृष्णा बजाज मेमोरियल ग्लूबल अवार्ड फर आउट्स्टैंडिंग इंड्रस्ट्री अप्शन डी गौत्म अदानी जी विच अक्टर हाज बीन कंफर्ड अनौररी डॉक्टरेट इन हिंदू स्टैज अनुपम खेर जी को दिया गया है अनुपम खेर जी को नेक इन विच स्टेट अम आदमी पार्टी अस लॉंच सेल्फी विद टेंपल कैमपेन कौन से स्टेट में लॉंच किया है लॉक्तर अखंड दोस्तों ओल्ड ओजन डे इस सेलेबरेटेड अन विच डेट ओल्ड इस ओपन का चर्ट टाइटल दनिल जी ने जीता है निक्स्ट विच इंस्ट्थुट अस बेड बेस्ट इंस्टुट इन डिए इस धे इसिक इन्स्टूरिज कांट्रीट से इंस्टूर्ट अंसर इस अधूर्क्रीन सेट इस विच इस रूमस्त वैट आर्मी ओजर्ट व से मेनाक्री मेवाल इंडिया कीभाट करें जह़ राजिव उगरेवाल %. उन Сपंकच इडवानि हैं, विजुनाद सहीं यह गार्थ तो जो रूट है दोस्तों recently who has given the Swami Brahmanda award की बात करें Swami Brahmanda award किसे दिया गया है आनंद कुमार जी को दो सुपर 30 है ना उनको दिया गया है recently who has become the first golfer to get golden visa इनका नाम है जीव Milkhah Singh in which Indian city India's first emergency landing facility has been inaugurated पहला landing facility आपको बार्मर में किया गया है उसके बाद अभी UP में भी आ गया है दोस्तों सुल्तानपूर में recently which state government has started प्राण वायू देवता पेंशन स्कीम ताके पेडों को हम रक्षा कर सकें यह हर्याना ने निकाला है recently who has become the first Indian origin person to be the judge of Australian Supreme Court correct answer is Heman Danji तो चली how many medals has India owned in the recently concluded Tokyo Paralympic 2020 की बात करें कितने medals हमने जीते हैं the correct answer is 19 medals हमने जीते हैं यह किसमें Paralympic में हैं दोस्तों वही Olympic की बात करें तो हमने total 7 medals जीते हैं Olympic में recently who has become the first Indian female athlete to win the two Paralympic model the correct answer is Awani Lekhara ji which of the following has been declared by the Ladakh administration as a state animal snow leopard snow leopard is a correct answer who has become the first woman engineer of India to work in the coal mine okay the correct answer is Akansha Kumari where was India's starless air purified tower has been built air purified tower where has been built the correct answer is Chandigarh में बनाया गया है under whose chairman ship 13th brick summit was organized India ने organized किया है recently India's first nuclear missile tracking ship was tested in Vishakhapatnam इस ship की नाम क्या है दोस्तों INS Dhruu भय है the correct answer is INS Dhruu whose death anniversary has been announced by the Tamil Nadu government as a Mahakavidivas subramaniam भारती जी शोशल जस्टिस जे जो ईवी रामस्वामी है subramaniam भारती जी where is India's largest open air furnace built open air furnace कहां पर बनाया गया है दोस्तों उत्राखंड में बनाया गया है recently which institute has launched project udon project udon कोशने launch किया आयटी बांबे ने launch किया है clear तो next देखें विन्विच कट्री तो multi-national exercise जापाड की बात करें यह आपको कहां पर और्गनाइज हुई थी रश्या में हुई थी दोस्तों प्रनाव पोर्टल लॉंच बाइज बाजरा मिशन कौन सी गवर्मेंट ने स्टार्ट किया है चंदीगड थी चंटीजगड ने स्टार्ट किया है एक मिनत पच्छट कर ला तो और यह सुजन क्लर को विच कंट्रे आज रिसेंट्ली सेटप एव लाज़स्ट अ का प्लान टो अब्जर्ट अब्सर आइइसलांड ने सटाप किया है शूनियर प्रोग्रम हाज बिन स्टार्ट बाइच भाइच उब्डिच अप्ड फॉलिं लानी नहीं है दुस्तु विच कंपनी अस रिसेंट इसेंट इंडिया इस फर्स्ट कार्बन काप्चर प्लांटी जम्षेथ पूर्ट आंसर इस टाटा स्टी तो रिसेंट्ली विच्टेट गोर्मेट अनौंस्ट प्रोवाइद फ्री वाटर तो दॉस्तु किसने अनौंस किय थो करें घंडिया अलजिर्या कि बात करें तो कर्क्त आसे इन्स तबार फिच्ट्री च रहें प्लांचीय जॉस्तु काईश विच ट्ट्री इंडियां प्ली प्ली इसम्पर्ट आस। करें थाइडिया श्यों सुझ सिंगापुर आर इंडिया श्यों गॉर्त मृतिका शुकलाजी वह इस नम फिडिया स्ट कौन्टम कॉंटर सिमुलेटर टूल किट डिवलप रिसेंट्ली इसका नाम क्या है आपको पुचा जा रहा है क्यू स्क्राइश तब धिसार करेक्ट आशर डमका है धूस्त में स्वे सट सभशल यासे हॉड स्लमिट्वा प closure नेए निग्स ऋ इस वह रिसेंट्टली आज wildlife洱 फॉर इंड्या टोकिव आलम्पिक्स की बात करें तो टोक्य पारलंबिक्स पे पहला गोल मेडल किसे मिलाया दोस्तों अवनी लेखराजी को मिलाया वरी बरी इंपोर्टन के अवनी लेखराजी को दिया गयाया what is the name of the operation launched by the government of india to rescue stranded indians from taliban occupied हुग अग्वनितन? the correct question is operation devshakhti recently the government of which state has decided to adopt wrestling game by the year 2032? the correct answer is option c. up next when is world entrepreneur day celebrated? when is world entrepreneur day called a full entrepreneur? जे एक मिन्ट क्या हो गया वाई से नहीं पुरा स्कूल डाउन हो गया ग्राइट वोल्ड अंट्रपेनर्स डे कप बनाया जाता है दौस्तों और शरीस ऑप्शन सी 21st आगर्स्ट ग्राइट वेराज न्टीपीच लॉच इंडिया से लाज़ेस्ट फ्लोटिंग फोट फोट वोल्ड प्रोजेक्ट ए सिम्हाधरी थर्मल पोर स्टेशन कॉंसे स्टेट में लॉंच किया है अंदरप्रदेश दोस्तों क्लियर चलिए वट इस एक मिनुट्ट राइट अजिए्ट रुट राइट इस एक अज़्ड पूच लॉच राइट ग्र्ष विच इंडश राइट न्टीच इंड इस एक श्ट बूस्ट नेवल रिलेशंट टोस्तों अस्टेश ऑ्सकी तिम पूच राया व्टॉच रहा फू किस ने किया था दोस्तो अक्टिंग प्रिजिट्ट ऑप्शन भी अम्रिला साले है कि बात करें पी आर स्रीजेश जी को पॉइंट किया है रिसेंट्ली विच मिनिस्ट्री अस लॉगो और ब्रांड नेम सोन चिडिया अप्शन सी मिनिस्ट्री आफ जी अर्बन अफेल्ट्स रिसेंट्ली विच ऑवर्ड युजू पतनाए खेल रतना वाट वर्य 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 इंपोर्ट्न दोस्तो विचु पतनाए कवर्ड अमित रोहिद्दास को दिया गया है विच जुच द्यूट्व मेंट को दिया गया है दोस्तो विध्या बालन जी को दिया गया है गया है next which state has recently become the India's first e-vehicle friendly highway the correct answer is Delhi Chandigarh highway तो चले नेक्स देखते हैं recently in which state of India India's first smoke tower has been installed पहला smoke tower कहां पे लगाया गया था Delhi में दोस्तों which state government had recently launched Rajiv Gandhi Gramin Bhoomin Majdur Nya Yojana the correct answer is option D 36 option D who has been renamed by the defense minister Rajna Singh as a army sports institute located in Pune ये अभी नीरत छोप्रा स्टेडियम के नाम से नाम जाना जाता है next recently who has become the first state in India to vaccinate 100% of the adult population the correct answer is option B Himachal Pradesh where is India's first water villa is being constructed पहला water villa कहां पे बनाया गया लक्षवधी पह दूस्तों recently the government of India has changed the name of highest sports honor Rajiv Gandhi खेलरतना वार्ट तू major धायाचन खेलरतना वार्ट रिसेट्ली वार्ट वार्ट रिसेट्ली को बनाया गया दोस्तों the correct answer is Dhrithi Benerjithi को बनाया गया है what is our target loan disbursement amount for the financial year 2021-22 under the Pradhaan Mantri Mudra Yojana जब हम budget discuss कर रहे थे उसके बारे मैंने आपको बताया था the correct answer is 3 trillion okay which organization has recently developed India's first earthquake early warning system mobile app उत्राखंड earthquake alert the correct answer is option B IIT रूर्की ने developed किया है SEBI has allotted a unique number ISIN for the identification of issue on credit security ISIN का full form क्या है पूच रहा है आपको दोस्तों ISIN का full form का है international security sign number recently which ministry has launched an organization Garima Griha to provide a safer shelter to the transgender person किसने लांच किया कॉंसी ministry ने the correct answer is option C ministry of social justice and empowerment recently which bank has honored with the digital banking award 2021 by the banker the correct answer is option D DBS bank the government of which state has recently banned the use of Gorakh Dhanda very very important the correct answer is option C Gorakh Dhanda recently who has become the first national park which has become the first national park to be equipped with the satellite phone the correct answer is Kaziranga Assamme in which state India's first drone forensic laboratory and research center has been started the correct answer is Telangana on which date the PM Modi announce every year to celebrate partition honor remembrance day the correct answer is 14th august recently the government which state has announced to give Raju Gandhi Raju Gandhi Khelrathavad in the field of IT the correct answer is Maharashtra state recently the Athletics Federation of India has announced to celebrate javeling throne day on every year on which date the correct answer is 7th august which anniversary of august Kranti day was celebrated all over the India the correct answer is 79th anniversary how many medals did India win in the Tokyo Olympics the correct answer is 7 medals recently which city has become the first city in India to have a 100% vaccination against the covid-19 the correct answer is Bhuvaneshwar recently who has won the title of Miss India very very important Miss India ka title kise diya gaya hai okay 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 recently which state has become the first state in India to give the reservation government jobs to the transgender committee the correct answer is option A Karnataka hai doostu okay next where will the 7th edition of the international army games to be held 7th edition of international army games kaha pe hoote hai doostu correct answer is Russia what is the rank of India in the global youth development index global youth development index pe Russia ka rank 120 sorry India ka rank 122nd hai doostu so which is the most politic city in the world according to the report released by British company hi fresh ho taan hai correct answer is ho taan okay earth observation satellite kis ke dwarah isko launch kiya gaya hai isro ke dwarah but fail ho gaya tha ho recently for the first time between India and which country al moham al mohit al hindi 2021 exercise will be organized the correct answer is option D India aur Saudi Arabia next where has the Indian air force recently constructed the old star list mobile air traffic control tower okay the correct answer is option B Ladakh hai doostu Ladakh okay so 127th constitution amendment bill 2021 was passed by the parliament he kya hai the state and the union territory with right to make their OBC list isse related doostu after how many years commercial and private vehicles will be scrapped under vehicle scrap policy the correct answer is option D 15 years and 20 years respectively which state or union territory will hold India's first Himalayan festival in which state the Binduas wildlife sanctuary and Sultanpur national park which is listed on Ramsar sites in which state belongs to Haryana hai doostu kone hai? Haryana hai okay so next recently the Indian woman has been appointed as a women's spokesperson of the United States the correct answer is Zoya Agarwal what is the theme of 75th Independence Day celebration of India kya theme hai is bar ki D nation first always first in reach of the following African countries the first case of Marburg virus has been reported Marburg virus Genia mein report kiya gaya who has become the first woman from India to win medals in two consecutive Olympics along winning the bronze medal in Tokyo Olympics the correct answer is P V Sindhu in which city will India's major bilineal military exhibition Expo 2022 to be organized the correct answer is Gandhi Nagar man Indian men hockey team has won the bronze medal after 41 years by defeating which country in Tokyo Olympics the correct answer is Germany hai hai doostu so who is the author of recently published Nehru, Tibet and China? Avtar Singh Bhasi hai hai doostu Panima campaign has been started by which union territory Panima the correct answer is yeh Ladakh na shuru kiya tha doostu recently which country has become the fifth country to sign international solar alliance framework agreement Germany hai doostu recently who has become the youngest person to plan to climb the world highest peak K2 ki baat karei youngest person ki baat karei to in ka naam hai Sharoz Kassif recently Indian medal 12 winner Pavandi Prajan has been appointed as brand ambassador of art and culture tourism of which state? option C Uttarakhand according to the report of the economist intelligence unit which has got the first place in the list of safest cities in the world the correct answer is option B Denmark hai doostu so India in which country have signed an agreement to purchase AK 103 rifles on August 20 the correct answer is option D Russia doostu so which medal was won by the Amit Khatri of India in under 20 athletic championship in under 20 athletic championship silver medal ko jita hai which campaign has been launched recently by the minister of Jal Shakti under azadi ka amrit mahaso very very important campaign sujalam campaign hai doostu yaad rakhli je sujalam campaign okay next which has become the first state in India to declare Sanskrit as a official language the correct answer is Uttarakhand with which country India recently signed an agreement for three year joint program on agriculture sector ki baat karei the correct answer is Israel hai doostu okay the central government had recently decided to celebrate the bad day of which Indian politician has a parakramam divas okay the correct answer is Subhas Chandra Bose next in which state was the first khelo Indian sports school of North East was inaugurated on which river was the old's largest floating solar power project was built old largest Narmada pa bana gaya hai so which has become the first fully electrified railway zone ki baat karei so railway zone joh hai aapko west central railway hai doostu on which river the old highest railway arc brick watch has been constructed arch arch ki baat karei in which country India started SCRI initiative to reduce the dependency on China the correct answer is option D both A and B Japan or Australia ke sath mil kar e kiya hai doostu so launch pad scheme was recently launched by which state government launch pad scheme kis ne launch kiya hai the correct answer is Madhya Pradesh okay next time Sanrakshan Shamata Mahatsov 2021 kaha pere organize kiya gaya hai doostu ministry of petroleum ke zarih se organize kiya gaya hai who became the 38th district of Tamil Nadu okay the correct answer is Mayala Durai which of the following person has been honored with the doctor A.B.J. Abdul Kalam scientific award kis ko diya gaya hai is bar Amit Keshe Narwani ko diya gaya hai for which sector it ho minister Amit Shah launch for single window clearance system single window clearance system coal ke liye nikala gaya hai recently the Swiss canal has was blocked due to the large ship of which country ko nsi country block ho gahi thi doostu option C Taiwan which minister recently organized global bio India 2021 the correct answer is option C ministry of science and technology through which launch did ISRO 18 other satellites including Brazil Amazonia 1 the correct answer is PSLV C-51 which of the following union traitors the PASA Act was object of controversy recently C hai hai doostu Lakshwadeep with which institution the government of India has recently signed a loan agreement to improve the water transport in West Bengal World Bank 7 nai sign kiya who has been honored as a BBC Indian sports women of the year award ki baat kere to option C koneru hampi hai doostu which organization has recently launched country's first nano urea liquid very very important nano urea liquid kis nai launch kiya hai if ko nai launch kiya which bank has recently launched Kavach personal loan Kavach personal loan kis ke zarih se launch kiya gaya hai doostu so which rapid antigen test kick has been approved by the Indian council of medical research to test for the covid-19 the correct answer is option B covid self the country's first fire park kahan pe aya hai Urissa pe aya hai according to the old air quality report 2020 which of the following has been declared as old most polluted capital the correct answer is New Delhi which country was chosen as a focus country in the 51st international film festival the correct answer is Bangladesh Kaza Kalash has recently been appointed as the first women prime minister of which country Estonia hai hai doostu Estonia which bank has recently launched smart up unnati program for women entrepreneurs HDFC bank na nikaala hai which country has recently started first largest vaccination clinic to prevent the covid pandemic kis nai kiya hai doostu hai option D New Zealand in which city of Uttar Pradesh Prime Minister Nayindra Modi laid the foundation stone for memorial of Maharaja Sulah Dev through video conferencing the correct answer is Bahrech okay in which of the neighboring countries India is building the Shahatut Dam the correct answer is Shahatut Dam Afghanistan who has become the best actor award who has given the best actor award at the Dada Sahib Palke international film festival me best actor award kise diya hai doostu Akshay Kumar ko diya hai in which state the oldest animal fossil was discovered recently Madhya Pradesh hai doostu recently which state government has announced to build a Dacoit museum Dacoit museum banane ke kis nai ki hai Madhya Pradesh hai doostu which country is the old largest floating solar platform Singapore hai doostu correct answer which North American country was recently declared malaria free by WHO kis ko declare kiya gaya hai the correct answer is El Salvador what is the lighthouse project related to lighthouse project kis se related hai providing a eco-friendly strong house itors Infraczyns the opposite of the house of the